मॉर्निंग छात्रों, ये विद्युत हमारा पहला सेकंड पेपर का, पेपर टू का चैप्टर है, विद्युत क्षेत्र और विभव। तो एक तो पे हमने आपको वीडियो दिया और एक छोटा सा वीडियो और ले लें कि वैद्युत आवेश क्या है। तो दार्शनिक थेल्स जो साहब थे, ये बिल्ली की खाल से जो है, आप लोग देखते होंगे पहले भी अंबर नामक पदार्थ को जब फालोनिन या रेशम फालोनिन या रेशम या बिल्ली की खाल से रगड़ते थे हल्की वस्तुओं को तो कागज़ के छोटे टुकड़े अपने आप उसमें अट्रैक्ट हो जाते थे। तो इसको इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से नहीं बता पाया है। तो गिलबर्ट साहब आए फिर आ, वो भी उन्होंने यही काम किया और देखा कि आकर्षित हो रहे हैं। इसमें उन्होंने चमड़ा गंधक एबोनाइट लाख भी लिया। फिर सर टॉमसन ब्राउन ने भी जो है इसको किया और ये कहा कि जो इनके अंदर गुण आ जाते हैं आकर्षित करने वाले, ये वस्तुएँ वैद्युतमय हो जाती हैं। और जैसे कि आप ईश्वरमय हो जाते हैं, मैं भी पढ़ाते वक्त जो है मैं हो जाता हूँ <laughs> मतलब वो टीचिंग में हो जाता हूँ। तो आ, मतलब उसी तरह से पदार्थ ने आवेश ग्रहण कर लिया। इसका मतलब वैद्युतमय मतलब होना कि आपने आवेश को ग्रहण कर लिया। अगर आप पूजा कर रहे हैं तो मतलब आप ईश्वर को लेके ग्रहण, तो वो आवेश पदार्थ को आवेशित कहते हैं, तो चार्ज पार्टिकल कहते हैं उसको। आप इस तरह से भी कह सकते हैं इंग्लिश में आवेशित पदार्थ या चार्ज पार्टिकल भी कह सकते हैं। तो धन तथा ऋण का आवेश भी इसी तरह से आया कि जब कांच की छड़ को रेशम से तथा अबनूस की छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ा जाए तो ये आवेशित होती हैं। तो यदि कांच की एक छड़ को रेशम से रगड़ कर एक धागे से लटका दिया जाए और कांच की दूसरी छड़ को रेशम से, वो उल्टा मतलब एक चीज़ रेशम से रगड़ कर पहली छड़ के पास लाएँ तो पहली छड़ दूर हट जाती है। तो इसका मतलब कि जो है दोनों में सेम आवेश है। तो और इसी इस और फिर इसी चीज़ को अगर बिल्ली खाल से रगड़ के एक धागे से लटकाया जाए और आबनूस की दूसरी छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ के पहली के छड़ के पास लाया जाए तो दूर हटती है। और यदि कांच की छड़ को रेशम के से रगड़ कर एक धागे से लटका दें और आबनूस की छड़ को बिल्ली की खाल से आ, आप लटकती हुई कांच के पास लाएं तो ये खिंचाती है। तो इसी से पता चला कि विद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने इसका नाम आवेशों को धन और ऋण दिया और ये इनकी प्रकृति होती है एक दूसरे को आकर्षित प्रकर्षित करने की। और साथ ही साथ उन्होंने आगे और भी दिया कि धनात्मक ऋणात्मक आवेशों की परिकल्पना की कि ये कुछ आवेश ऐसे भी होते हैं जो विद्युत उदासीन होते हैं और अगर इनके अंदर से मतलब जो परमाणु संरचना होती है बाहरी कक्षा पे इलेक्ट्रॉन नहीं रहते तो वो आप इलेक्ट्रॉन सिद्धांत में आपने इसको देख लेंगे। प्रोटॉन न्यूट्रॉन होता ही है, नाभिक में आपका पढ़े ही हैं आप। मैं आपको आपको और डिटेल करूँगा तीसरे पेपर में इलेक्ट्रॉन सिद्धांत को विद्युत सॉरी उसका मैं बताऊँगा परमाणु संरचना। तो आ उसके अंदर नाभिक होता है और किनारे इलेक्ट्रॉन को चलते हैं। हाई स्कूल में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा इस तरह से नाभिक और इलेक्ट्रॉन, और इस पर एक आवेश होता है क्यू। तो इसी को हम दो बिंदुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण से ही जो है धन आवेशित ऋण आवेशित के लिए उत्तरदायी होते हैं। और ये भी आप जान समझ रहे हैं, आवेश का संरक्षण है, न तो आवेश उत्पन्न किया जा सकता है ना ही आवेश नष्ट किया जा सकता है। इसका मात्रक कूलाम होता है, क्योंकि धारा इक्वल टू आवेश बटा समय क्यू अपॉन टी, तो I equal to Q upon T. इस पर भी आपको एम्पियर होते सवाल पूछ सकता है। तो माइक्रो कूलाम भी होता है दस घाते माइनस छः। और मूल आवेश को अगर आप देखें तो विद्युत आवेश की अनिश्चित रूप से विभाजित नहीं किया जा सकता किसी भी विद्युत आवेश को, तो इसी की गुण को उसको परमाणुकता या क्वांटीकरण भी कहते हैं। और इलेक्ट्रॉन पर माइनस ई इलेक्ट्रॉन वही एक दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस उन्नीस उन्नीस प्रोटॉन पे प्लस अल्फा कण पे दो इलेक्ट्रॉन मतलब होता है, पॉजिटिव होता है। मगर तो एक अगर आप साधारण सौ वाट का बल्ब जला दें तो एक तंतु में एक सेकंड में लगभग तीन गुणे दस घाते आठ मूल आवेश इलेक्ट्रॉन को ही मूल आवेश कहेंगे। तो ये एक एक सिरे में घुसेंगे उतना ही निकल जाएंगे। तो कूलाम का नियम भी है, विद्युतशीलता और परावैद्युतांक, मतलब अगर दो बिंदुओं को रखा जाए दूरी पर क्यू वन क्यू टू, उनके बीच की दूरी आर हो तो उनके बीच लगने वाला बल जो होगा एफ देखें आप तो नौ गुणे दस घाते नौ Q one Q two upon R square newton, इसी को हम कूलाम का नियम भी कहते हैं। और इसमें आपका के जो है इसका परावैद्युतांक है, इसको मैंने सेकंड वीडियो में आपको दिया है, और परावैद्युतांक क्या है और उसकी वैद्युत बल से तुलना भी की है। तो आगे हम वैद्युत क्षेत्र इस दूसरे वीडियो में आपको मिल जाएगा। मेनी मेनी thanks छात्रों अगेन।